Hello everyone, welcome back to my channel. मैं लेकर आई आज आप लोगों के लिए dahi gobhi की बहुत ही लाजवाब और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी, जिसे आप एक बार मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो हर दिन हफ्ते में दो तीन बार आप ये सब्जी ज़रूर बनाकर खाएंगे और हर बार गोभी आप मेरे ही तरीके से बनाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का गोभी ले लिया है। इसका पत्ते हमने निकाल दिया है काट कर। सबसे पहले हमें इसे कट करना है और कट करके इसके बड़े बड़े टुकड़ों को निकाल लेना है, जिससे कि हमारा ये गोभी का फूल बड़ा बड़ा दिखे और इसे पीस बड़े बड़े ही टुकड़ों में काटना है। तो सबसे पहले हमें इसे बड़े बड़े टुकड़ों को काट कर अलग कर लेते हैं। गोभी को हमने सावधानी से काट लेना है और इसके टुकड़े बड़े बड़े ही रखने। छोटे टुकड़े रखने से क्या होगा, ये गल जाएगा और जिसकी भी डंठल मोटी है उसे बीच से चीरा लगा देते हैं। तो सारे गोभी को हमने कट कर लिया है। अब लेते हैं एक बर्तन में पानी। पानी हमने यहाँ पे गर्म पानी लिया है, उसमें मैंने डाला एक छोटी चम्मच नमक। अब क्या करना है, सारी गोभी को इसमें डुबा देना है, जिससे कि हमारा गोभी अच्छी तरह से साफ भी हो जाए और कोई भी कीड़े मकोड़े भी हो तो अच्छे से निकल जाए। गर्म पानी में देने से गोभी बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है। इसमें हमें क्या करना है, इसे दो तीन मिनट के लिए इस गर्म पानी में ही डुबा रहने देते हैं। तो लीजिए दो तीन मिनट हो गया है। गोभी को हमने इसमें ही छोड़ दिया था। गोभी काफ़ी अच्छे से क्लीन हो चुका है। अब इसे छन्नी में छानते हुए निकाल लेते हैं। पानी अभी भी ये गर्म है, तो सारे गोभी को हमें निकाल लेना है और इसे साफ एक दो पानी से और अच्छी तरह से धो लेना है। तो लीजिए गोभी को हमने एक दो बार और अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया और इसका सारा पानी छान लिया। अब इसमें डालते हैं कुछ सूखे मसाले। तो हमने यहाँ पर डाला एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हमने यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च दिया है, एक छोटी चम्मच हमने दिया जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच हमने यहाँ पे दिया गरम मसाला पाउडर और इसके साथ ही यहाँ पे दो चम्मच भर के हमने दिया है बेसन। बेसन देने से हमारा ये क्रिस्पी गोभी बनेगी और बहुत ही अच्छा स्वादिष्ट होता है और इसमें जो भी मॉइस्चर हो ना वो अच्छी तरह से सोख लेता है और गोभी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो इसे अच्छी तरह से या तो टॉस कर ले या अपने हाथों से मिक्स कर ले इसे अच्छी तरह से। तो हमने इसे अच्छे से हाथों से मसलते हुए मिक्स कर लिया है। मसाला इसमें काफ़ी अच्छी तरह से कोट हो चुका है। अब इसे ढक देते हैं और ढककर दो तीन मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तब तक इसके मसालों की तैयारी कर लेते हैं। हमने यहाँ पे लिया है एक सौ ग्राम दही और अच्छे से फेंट लिया है। अब लेते हैं इसमें एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, दो छोटी चम्मच हमने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया, एक चम्मच हमने काश्मीरी लाल मिर्च लिया, आधी चम्मच हमने लिया है हल्दी पाउडर, एक चम्मच लिया हमने कसूरी मेथी और आधी चम्मच चीनी। इन सबको डालकर अच्छे से दही के साथ फिर से एक बार फेंट लेते हैं, जिससे मसाला हमारा दही में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो लीजिए दही में मसाला हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, मसाला भी हमारा तैयार हो गया है। तो गोभी हमारा काफ़ी अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है, मसाला इसमें काफ़ी अच्छी तरह से कोट हो गया है। अब लेते हैं कढ़ाई, उसमें डालते हैं सरसों का तेल और उसे थोड़ा गर्म होने देते हैं। तो लीजिए तेल गर्म हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा गोभी डालकर हमें इसे अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेना है। तेल को अच्छी तरह से गर्म करना बहुत ज़रूरी है। तो लीजिए गोभी हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब सारी गोभी को निकाल लेते हैं और बाकी बचे गोभी को भी हमें इसी तरह करके गोल्डन करके फ्राई करके निकाल लेना है।
तो बाकी बची गोभी को भी हमने अच्छे से फ्राई कर लिया, ये गोल्डन हो चुका है। तो अब सारी गोभी को निकाल कर रख देते हैं साइड में और सेम कढ़ाई में फिर से लेते हैं थोड़ा सा सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें डालते हैं एक तेज़पत्ता, कुछ खड़े गरम मसाले, एक छोटी चम्मच हमने यहाँ पे पाँच फोरन दिया है। अगर पाँच फोरन ना हो तो आप यहाँ पे जीरा भी दे सकते हैं और इसे अच्छे से एक सेकंड के लिए भून लेते हैं। साथ ही इसमें डालते हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने बारीक काट के रखा है और इसे भी अच्छे से तेल में भून लेते हैं। तो लीजिए, प्याज को हमने सुनहरा भून लिया है। अब इसमें डालते हैं एक चम्मच भर के अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट और इसे डालकर भी प्याज के साथ अच्छी तरह से भूनते हैं। हर मसाले को अच्छी तरह से भूनना बहुत ज़रूरी होता है। मसाला अगर अच्छी तरह से भूनेंगे तो सब्ज़ी आपका काफ़ी स्वादिष्ट बनेगा। तो लीजिए, अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हमने दही के साथ जो मसाला बना के रखा है ना, सारे मसालों को इसमें ले लेते हैं। फ्लेम को यहाँ पे लो रखना है क्योंकि दही के साथ मसाला भूनने से क्या होता है, कभी-कभी फट जाता है। तो फ्लेम अगर लो रखेंगे तो आपका ये मसाला बिल्कुल नहीं फटेगा। साथ ही हमने कटोरी में थोड़ा पानी डालकर धोकर उसे भी ले लिया और इसे लगातार चलाते हुए मसाले को हमने अच्छी तरह से भून लिया है। देखिए तेल भी सेपरेट हो गया है। तो मसाला भुन चुका है। अब इसमें डालते हैं टमाटर की प्यूरी। हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिया, उसे मिक्सर में डालकर इसे अच्छे से पेस्ट बनाकर इसे डाल दिया और इसके साथ ही इसमें डालते हैं स्वाद अनुसार नमक और इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और मसालों को अच्छी तरह से फिर से भूनते हैं। अब डालते हैं यहाँ पे हाफ कप मटर और इसे भी टमाटर के साथ मसालों में अच्छी तरह से मिक्स करते हैं और इसे ढक देते हैं। ढक कर दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे अच्छे से भूनने देते हैं। तो लीजिए दो तीन मिनट हो चुके हैं और मसाला हमारा काफ़ी अच्छी तरह से भुन चुका है, तेल भी सेपरेट हो गया है। तो इसे अच्छे से कर लेते हैं एक बार मिक्स और हमने जो गोभी को फ्राई करके रखा है ना, सारे गोभी को इसमें ले लेते हैं और मसालों के साथ इस गोभी को अच्छी तरह से भूनते हैं। तो मसालों के साथ गोभी को हमने अच्छी तरह से भून लिया, ये काफ़ी अच्छी तरह से भून चुका है। अब डालते हैं इसमें ग्रेवी के लिए पानी। तो पानी हमने यहाँ पे गुनगुना करके रखा है। जब भी किसी सब्ज़ी में आपको ग्रेवी डालना हो तो थोड़ा सा गुनगुना करके पानी डालेंगे तो आपकी सब्ज़ी का स्वाद ख़राब नहीं होगा और ये काफ़ी स्वादिष्ट बनेगी। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स किया। अब लास्ट में डालते हैं थोड़ा गर्म मसाला पाउडर और इसे मिक्स कर देते हैं और यहाँ पे फ्लेम को लो कर कर इसे ढक कर दो तीन मिनट के लिए और पकने देते हैं, जिससे कि गोभी हमारी अच्छी तरह से पक जाए। तो लीजिए दो तीन मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी काफ़ी अच्छी तरह से पक गई है और ये बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी है। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो आप भी इसे बनाएँ और खाएँ, बताएँ आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, अगर पसंद आ रही होगी तो इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।
लास्ट में इसे डालते हैं हरी मिर्ची कटे हुए और हरे धनिया से गार्निशिंग करते हैं और फ्लेम को करते हैं ऑफ। और चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो गर्मा गर्म गोभी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनती है। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं, कमेंट कर कर ज़रूर बताना कि आपको हमारी ये gobhi ki sabji कैसी लगी। तो गर्मा गर्म चावल हो, रोटी हो, पराठा हो, सबके साथ ये गोभी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो लीजिए तैयार हो गया है ढाबा स्टाइल dahi gobhi की बहुत ही लाजवाब सी सब्ज़ी। तो आप भी इसे बना और खाएं, एंजॉय करें और कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.